कक्षा सातवीं, चैप्टर चार, सरल समीकरण। समीकरण के बारे में पढ़ेंगे, समीकरण क्या होता है? समीकरण चर में एक प्रतिबंध होता है। चर में एक प्रतिबंध होता है। इसमें एक समता का चिन्ह होता है। समता का चिन्ह यानी बराबर का निशान। जैसे उदाहरण के लिए x जमा तीन बराबर जीरो, यहाँ पर x एक चर है और ये बराबर का निशान है, तो हम कहेंगे कि x जमा तीन बराबर जीरो एक समीकरण है। इसी प्रकार y जमा छः बराबर जीरो, यहाँ पर y एक चर हो जाएगा और बराबर का निशान है, समता का निशान है, तो y जमा छः बराबर जीरो ये भी एक समीकरण होगा। तो ये दोनों समीकरण कहलाएंगे। X और y चर में ये समीकरण है। X का और y का मान कुछ भी हो सकता है। प्रश्नावली चार दशमलव एक, पहला सवाल, निम्नलिखित सारणी के अंतिम स्तंभ को पूरा कीजिए। इसमें हमें यहाँ पर ये समीकरण दे रखा है और ये यहाँ पर चर का मान है और ये बताना है कि क्या ये समीकरण संतुष्ट होती है इस चर के लिए। संतुष्ट तब होगी जब ये x का जो मान है, चर का जो मान है, वो इस समीकरण में रखेंगे और रखने के बाद इसका ये जो बायां पक्ष है ये बराबर हो जाए दाएं पक्ष के। X का मान तीन यहाँ पर रखने पर इसका जो मान आए वो जीरो के बराबर आएगा, तो ये संतुष्ट होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो पहला पार्ट है x जमा तीन बराबर जीरो, चर है x बराबर तीन, ये बताना कि संतुष्ट होगा या नहीं। तो x का मान तीन इस समीकरण में रखेंगे, तीन जमा तीन ये आ जाएगा छः, छः बराबर नहीं है जीरो के, ये बराबर आना चाहिए था जीरो के, लेकिन ये बराबर आया छः के, तो ये संतुष्ट नहीं है। X जमा तीन बराबर जीरो, x बराबर जीरो, x का मान चर का मान जीरो रखेंगे यहाँ पर, जीरो जमा तीन बराबर तीन, ये भी जीरो के बराबर नहीं है, तो ये भी समीकरण को संतुष्ट नहीं करेगा।
अगला है x जमा तीन बराबर जीरो, x बराबर माइनस तीन, x का मान माइनस तीन रखने पर माइनस तीन जमा तीन, एक जमा का एक घटा का, तो ये हो जाएगा जीरो, तो ये हमारा बराबर आ गया जीरो के, तो ये मान संतुष्ट करेगा। फिर x घटा सात बराबर एक, x बराबर सात, x का मान सात यहाँ पे रखेंगे, सात घटा सात ये आएगा जीरो, जबकि आना चाहिए था बराबर एक के, तो जीरो बराबर नहीं है एक, तो संतुष्ट नहीं होगा। X माइनस सात बराबर एक, x बराबर आठ, x का मान आठ यहाँ रखेंगे तो आठ माइनस सात, आठ में से गए सात एक, और बराबर एक ही दिया हुआ है, तो ये संतुष्ट करेगा। पाँच एक्स बराबर पच्चीस, एक्स बराबर जीरो, एक्स का मान यहाँ पर जीरो रखेंगे समीकरण के अंदर, पाँच गुणा जीरो ये आएगा जीरो, जबकि दिया हुआ है पच्चीस के बराबर, तो जीरो और पच्चीस बराबर नहीं है, तो ये संतुष्ट नहीं होगा। इसका अगला पार्ट है पाँच एक्स बराबर पच्चीस, एक्स बराबर पाँच, एक्स का मान पाँच रखने पर पाँच गुणा पाँच बराबर पच्चीस, और ये पच्चीस के बराबर ही दिया हुआ है, तो ये संतुष्ट होगा। अगला है पाँच एक्स बराबर पच्चीस, एक्स बराबर माइनस पाँच, एक्स का मान रखेंगे माइनस पाँच, ये आएगा घटा के पच्चीस, और दिया हुआ है पच्चीस के बराबर, तो ये दोनों बराबर नहीं है, तो ये भी संतुष्ट नहीं होगा। एम बटा तीन बराबर दो, एम बराबर माइनस छः, एम का मान यहाँ रखेंगे माइनस के छः बटे तीन, ये आएगा कट करके माइनस का दो, जबकि दिया हुआ है दो के बराबर, माइनस दो और दो बराबर नहीं है, तो ये समीकरण को संतुष्ट नहीं करेगा। एम बटा तीन बराबर दो, एम बराबर जीरो, एम का मान जीरो रखेंगे, जीरो बटे तीन, जीरो को भाग देंगे तीन से जीरो आएगा, जबकि आना चाहिए था दो के बराबर, तो ये दो के बराबर नहीं आया, तो ये समीकरण को संतुष्ट नहीं करेगा। अगला पार्ट है एम बटा तीन बराबर दो, एम बराबर छः, एम का मान छः रखेंगे, छः बटे तीन भाग देंगे ये आएगा दो, और बराबर दो ही दिया हुआ है, तो ये समीकरण को संतुष्ट करेगा, यानी कि चर के इस मान के लिए ये समीकरण संतुष्ट होगा। सवाल नंबर दो, जांच कीजिए कि कोष्टकों में दिए मान दिए गए सम, संगत समीकरणों के हल हैं या नहीं। यहाँ पर हमें मान दिए हुए हैं कोष्टक के अंदर चर का मान, और वो मान रख करके ये बताना है कि ये इस समीकरण को के हल हैं या नहीं। इस सवाल में हमें कोष्टक में चर का मान दिया हुआ है, हमें ये बताना है कि कोष्टक में दिए गए मान के लिए ये समीकरण, इससे जो कोष्टक में दिया हुआ मान है इसके लिए ये जो समीकरण है हल होगा या नहीं। यानी कि जो हमें मान दिया हुआ है कोष्टक में ये इस समीकरण का हल है या नहीं। तो कोष्टक में जो मान दिया हुआ चर का वो इसके अंदर रख के देखेंगे, और मान रखने के बाद ये इसका बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों बराबर हो जाएं, यानी कि इस तरफ हम n का या p का जो मान रखेंगे वो मान रखने के बाद ये दाएं पक्ष के बराबर आएगा तो ये इसका हल होगा, नहीं तो नहीं होगा। पहला है एन जमा पाँच बराबर उन्नीस, एन बराबर एक, एन का मान एक यहाँ पे रखेंगे तो एक जमा पाँच ये आएगा छः, और दिया हुआ है उन्नीस के बराबर, तो छः और उन्नीस बराबर नहीं होते, इसलिए इसका ये हल नहीं है, हल नहीं होगा। फिर सात एन जमा पाँच बराबर उन्नीस, एन बराबर माइनस दो, एन का मान यहाँ रखेंगे सात एन जमा पाँच में, सात गुणा माइनस दो जमा पाँच, सात गुणा माइनस दो माइनस के चौदह जमा पाँच, ये पाँच जमा का है चौदह घटा का है तो घट जाएगा, बचेगा घटा के नौ, और ये उन्नीस के बराबर नहीं है, तो ये इस समीकरण का हल नहीं होगा। सात एन जमा पाँच बराबर उन्नीस, एन बराबर दो, एन का मान दो यहाँ रखेंगे, सात गुणा दो जमा पाँच, सात गुणा दो चौदह जमा पाँच उन्नीस, और ये भी किसके बराबर दिया हुआ है, इसका दायां पक्ष भी उन्नीस है, तो ये समीकरण का हल होगा। फिर अगला p बराबर एक, p का मान एक रखेंगे, चार गुणा एक माइनस तीन, चार गुणा एक चार घटा के तीन एक, और ये आना चाहिए था तेरह के बराबर, लेकिन ये तेरह के बराबर नहीं है, तो ये इस समीकरण का हल नहीं होगा। चार पी माइनस तीन बराबर तेरह, पी बराबर माइनस चार, पी का मान माइनस चार रखेंगे, चार गुणा माइनस चार घटा तीन, चार गुणा माइनस चार माइनस के सोलह घटा के सोलह घटा के तीन, घटा का सोलह और घटा के दोनों के दोनों निशान घटा के हैं तो जुड़ेंगे, सोलह और तीन उन्नीस, और दोनों घटा के हैं तो निशान आएगा घटा का, ये भी तेरह के बराबर नहीं आया, तो ये समीकरण का हल नहीं होगा। चार पी माइनस तीन बराबर तेरह, पी बराबर जीरो, पी का मान जीरो इस समीकरण में रख के देखेंगे। समीकरण के बाईं तरफ, बाएं पक्ष में चार गुणा पी, पी है हमारे पास जीरो घटा तीन, चार गुणा जीरो, किसी भी संख्या को जीरो से गुणा करने पर जीरो हो जाता है। जीरो में से घटाएंगे तीन तो घटा के तीन ही बचेंगे, और बराबर दे रखा है तेरह के, लेकिन हमारा तेरह नहीं, हमारा है घटा तीन, तेरह के बराबर नहीं आया, तो ये इस समीकरण का हल नहीं होगा। सवाल नंबर तीन में है कि प्रयत्न और भूल विधि से निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। प्रयत्न और भूल विधि का मतलब है कि यहाँ पर हम जो चर है समीकरण के अंदर उसका मान पहले रखेंगे कुछ भी और देखेंगे कि वो उसका हल है या नहीं। अगर वो उसका हल होगा तो ठीक है, नहीं फिर अगला मान लेंगे, उस पर चेक करेंगे कि इसका हल है या नहीं। उस पर नहीं होगा फिर अगला मान लेंगे, उस पर चेक करेंगे। यानी हम बार बार कोशिश करेंगे और बार बार गलती करते हुए लास्ट में हम उस चर का सही मान निकालने में सफल हो जाएंगे। तो यही है प्रयत्न और भूल विधि। तो इस समीकरण में सबसे पहले पाँच पी जमा दो बराबर सत्रह, यहाँ पर हमारा चर है वो पी है, ये समीकरण है चर पी के अंदर, तो हम इसका हल होगा वो पी का ही कोई मान होगा। तो सबसे पहले हम पी का मान लेते हैं इसके अंदर जीरो, पी का मान जीरो लेते हैं। पी का मान यहाँ जीरो रखेंगे तो पाँच गुणा जीरो जमा दो ये हो जाएगा जीरो, पाँच को जीरो से गुणा करेंगे जीरो, जीरो जमा दो बराबर दो, ये हमारा आया है दो, जबकि आना चाहिए था सत्रह, तो ये नहीं है इसका हल। फिर हम लेंगे पी का मान जीरो के बाद एक और वो यहाँ रख के देखेंगे, पाँच गुणा पी यानी एक जमा दो, ये आएगा पाँच गुणा एक पाँच जमा दो बराबर सात, ये भी हमारा सत्रह नहीं आया, तो ये भी इसका हल नहीं होगा। फिर हम लेंगे पी का मान दो, रखेंगे यहाँ पर पाँच गुणा दो जमा दो, पाँच गुणा दो दस जमा दो, ये आएगा बारह, ये भी हमारा सत्रह नहीं आया, ये भी इसका मान नहीं होगा। पी का मान लेंगे दो के बाद तीन, यहाँ रखेंगे पाँच गुणा तीन जमा दो, पाँच गुणा तीन पंद्रह जमा दो, ये आएगा सत्रह। अब हमारा सत्रह आ चुका है। तो हम शुरू में हमने p का मान जीरो लिया, कोशिश की, लेकिन गलती हुई, भूल हुई हमसे। फिर हमने p का मान एक लिया, फिर हमसे भूल हुई। फिर हमने p का मान दो लिया, फिर भी हमसे भूल हुई, और लास्ट में हम गलती करते करते आखिरी में सही मान ढूंढने में कामयाब हो गए। तो p का मान तीन यहाँ रखने पर ये इसका जो समीकरण है इसको हल करने पर इसका मान सत्रह आ जाता है। तो p बराबर तीन इस समीकरण का हल होगा, क्योंकि p का मान तीन रखने पर इस समीकरण का दायां पक्ष और बायां पक्ष दोनों बराबर हो जाते हैं। इसके बाद दूसरा पार्ट है तीन एम माइनस चौदह बराबर चार। इसी प्रकार इसमें करेंगे हम। पहले यहाँ पर चर हमारा m है, यहाँ पर जो m है वो हमारा चर है, तो यहाँ पर पहले m का मान जीरो से शुरू करते हैं। M का मान जीरो यहाँ रखेंगे तो ये तीन गुणा जीरो घटा चौदह, तीन में तीन को गुणा के जीरो से यह आएगा जीरो घटा चौदह, जीरो में से चौदह घटाएंगे, घटा के चौदह बचेगा, जबकि आना चाहिए था हमारा चार, तो ये इसका हल नहीं है। फिर लेंगे हम इसके बाद m का मान एक लेते हैं, m का मान एक लेंगे, m का मान एक लेने पर यहाँ रखेंगे तीन गुणा एक घटा चौदह बराबर तीन गुणा एक तीन, तीन घटा चौदह, ये बचेगा घटा के ग्यारह, ये भी हमारा चार के बराबर नहीं आया, तो ये भी इसका हल नहीं होगा। फिर हम लेंगे m का मान दो भी लेके देख सकते हैं, लेकिन अभी हमारे मान है जो वो घटा में आ रहे हैं और यहाँ पर हमारा मान आना चाहिए जमा के अंदर। तो हम क्या करेंगे, दो तीन चार को चेक करने के बजाय हम बड़ा मान लेके देखते हैं, पाँच लेके देखते हैं। M का मान पाँच यहाँ रखेंगे तो तीन गुणा पाँच घटा चौदह, तीन गुणा पाँच पंद्रह, पंद्रह घटा चौदह कितना आएगा एक, लेकिन हमारा चार है, कुछ नज़दीक पहुँचे हम। इसके बाद हम आगे करेंगे, इसके बाद हम लेंगे m का मान छः, पाँच के बाद छः, m का मान छः यहाँ रखेंगे, तीन गुणा छः घटा चौदह, तीन गुणा छः हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह घटा चौदह, अट्ठारह में चौदह गए चार, अब हमारा आ गया मान चार और चार ही हमें दिया हुआ है, तो यानी m का मान छः रखने पर इसका मान चार के बराबर आ रहा है, यानी कि बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों बराबर हो जाते हैं। तो m बराबर छः जो है वो इस समीकरण का हल होगा, m बराबर छः इस समीकरण का हल होगा। तो इस तरह से हम चर का मान अलग-अलग मान लेकर के चेक करेंगे और जिस मान के ऊपर वो हल करने के बाद उसका जो आंसर जो उत्तर आता है वो हमारे दाएँ पक्ष के बराबर आए तो हम कह देंगे कि ये इसका हल है।